आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने रेडमी या फिर एमआई के फ़ोन में एक प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं जो कि यहाँ पर आपको आ रही है हॉटस्पॉट से रिलेटेड, यहाँ पर अगर आपके फ़ोन में आपके फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके फ़ोन में हॉटस्पॉट ऑटोमेटिकली बंद हो रहा है तो आप इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स में आइए। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा अबाउट फ़ोन, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको चेक करना है अगर आपके फ़ोन में कोई अपडेट आया है तो आप अपने फ़ोन को अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बट यहाँ पर अगर आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है, यानी कि अगर कोई अपडेट नहीं आया है तो बैक आ जाइए। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा कनेक्शन एंड शेयरिंग, इस पर क्लिक करके नीचे reset WiFi mobile network and Bluetooth पर क्लिक करके यहाँ पर एक बार नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट कर लीजिए, ओके कर दीजिए। ये करने से कोई डेटा डिलीट नहीं होगा, ओनली आपकी नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट हो जाएगी। इस प्रोसेस को करने के बाद बैक आइए। अब उसके बाद आपको यहाँ पर पोर्टेबल हॉटस्पॉट पर क्लिक करके चेक करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलता है टर्न ऑफ Hotspot Automatically. अगर आपके हॉटस्पॉट से कुछ टाइम तक यहाँ पर कोई डिवाइस कनेक्ट नहीं होगा तो आपका हॉटस्पॉट ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। तो इस ऑप्शन को आप यहाँ से बंद कर दीजिए। उसके बाद अपने फ़ोन के पावर बटन को प्रेस करके रखिए और रीबूट का एक ऑप्शन आएगा, तो रीबूट पर क्लिक करके आप अपने फ़ोन को रीबूट कर लीजिए। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।